नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है स्रवन पटवा और आप सभी का हमारे यूटूब चैनल Knowledge All About में स्वागत है दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम New Requirement 2021 के बारे में बताने वाले हैं जो आउट की गई है राश्चिर स्वास्त मिशन NHM 36 गड़ से जिसमें विसिसक चिकित्सक एम चिकित्सक अधिकारी के विभीन 42 पद सामिल हैं जिसमें 36 गड़ एम आल इडिया के अभियर्थी आवेदन कर सकते हैं हम नौटिफिकेशन के जरिये Eligibility, Number of Vacancy, Age Limit, Selection Process, Apply Process क्या होने वाला है Step by Step discuss करने वाले हैं उससे पहले मैं आपको बता दूँ जो लोग मेरे चैनल पर पहली बार आये हैं और अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किये हैं वे चैनल को सब्सक्राइब एम नौटिफिकेशन वाले वेल आइकन को प्रेस कर लें ताकि हमारे दौरा जो भी फर्ति से संबंधित नौलेजबल वीडियो पोस्ट किया जाता है वह आपको हर पल मिलती रहें आप सभी यह नौटिफिकेशन देख सकते हैं यहां पे राज इस तर पर रिक्त पदों की संख्या पद नाम एम मांदे सहीत प्रवर्ग वार्ग वीवरड निमनानुसार है यहां पे आप पोस्ट का नाम देखेंगे प्रोग्राम नेम उसके बाद टोटल वेकेंसी इतना है उसकी जनकारी साथ ही यहां पे category wise अलग-अलग सीटो का वीवरड यहां पे अलग-अलग पदों wise आपको यहां पे अनिमार सेक्षरी की योगिता देखने को मिलेगा साथ ही यहां आपका salary पर मन्थ कितना होने वाला है उसका डीटेल्स भी आप सभी को STABLE के अंतर गत देखने को मिलेगा आप सभी इसे नीचे ।क से डाउनलोड करें डाउनलोड करने के बाद सारी डीटेल्स को अच्छी तरह से देखें उसके बाद ही आवेदन भरें इसी प्रकार आपको यहां भी देखना है अपने टोटल पद वाईज अपनी अनिवार सेक्षिरिक योगिता सेलरी क्या होने वाला है आवेदन पत्र के संबन्द में दिसान इर्दिस तिया गया है जिसे आप सभी को अच्छी तरह से देखना है आवेदक विभागे वेबसाइड www.cghealth.nic.in में विग्यापन का प्रारूप देख सकते हैं दिनांग 22-21-6-2021 रातरी 12 बजे तक विभागे वेबसाइड cghealth.nic.in के माध्यम से अनलाइन आवेदन आमंत्रित किया जाता है इसके अलावा अने किसी भी माध्यम से आवेदन पत्र सिवकार नहीं किया जाएंगे साथ ही विग्यापन तिथी तक समझ सेक्षडिक एउन अहरताय पूर होना अनिवार है अन्य था आवेदन पत्र ततकाल अस्विकिरित करती जाएगा अन्य था आवेदन पर विचार नहीं किया जाएगा आयू सीमा की बात करें तो एक जनवरी 2021 को अभियर्थी की आयू 18 वर्ष अरिक्तम 64 वर्ष होना जाहिए आयू की गड़ना दिनांग एक जनवरी 2021 के अधार पर काउंट किया जाएगा आवेदन सुल्क का विवराड आपसे भी को यहां केटेगरी वाज देखने को मिलेगा और यहां सुल्क का विवराड जो है अलग अलग देखने को मिलेगा यहां पे वेतन मान के हिजाब से यहां पे सुल्क विवराड दिया गया है आवेदन हेतु सुल्क आनलाइन माध्यम से हिद्य होगा पंजियन कर्मांग का उलेख करने पर ही आवेदन माने होगा अपुल अ इस पर्ष्ट एंट्रोटी पुल आवेदन पत्रों के समथ में कोई सुचना नहीं दी जाएगी ऐसे आवेदन पत्तत काल अमाने कर दिया जाएगे अनिराजियों के अभिर्थियों को अरक्षर का लाव नहीं दिया जाएगा अता अनिराजियों के अभिर्थियों को अनारक्षित वर्ग हेतू निर्धारित सुल्ग का भुगतान करना होगा होगा आउनलाइन आवेदन कैसे करना है उसका वीडियो मैं आपको नीचे डिक्रेशन बाक्स में दे दूँगा उसके माध्यम से आप सभी घर बैठे अपने मॉबाइल के माध्यम से भी आवेदन कर पाएंगे आवेदन सुल्क का भुगतान करें भुगतान करने के दाबा अपत्ति है तुपात अपहर्थों की सूची सूचना अने निडेश्म का प्रकाशन विभागी वेबसाइड में प्रिथक से किया जाएगा समय अनुसार इसके अलोकन की जिमेदारी अभ्यर्थियों की होगी अने किसी भी माध्यम से प्रिथक से कोई सूचना अभ् प्रतिक्षा सूची का प्रकाशन की तरह होगा उसका डीटेल्स भी आपको यहां पे देखने को मिलेगा प्रतिक्षा सूची की अंत्रकत उग पद के लिए वरगवार प्रतिक्षा सूची भी जारी की जाएगी जिसकी वैद्ता जारी दिनांग से एक वर्ष तक अथ्वा-नविन भरति प्रकार की तखनीकी समस्या उत्पन होने की स्थिती में कार्यालिन फोन नंबर ये भरती संबंधी जनकारी है तो फोन नंबर पर समय प्राता है 11 बसे 5 बज़े तक संपर कर सकते हैं, भरती पर किरिया किस संपूर जनकारी के लिए आप वेबसाइट पर निरंतर विजिट करते रहें, मुझे उमीद है आप सभी को यह जनकारी अच् करें इम दोस्तों के साथ ज्यादा से ज्यादा से शेयर करें, साथ ही चैनल को सब्सक्राइब इम शेयर करना न भूलें, थैंक्स फॉर वाचिंग